बचपन में ना ना जाने हम लोगों ने कितने सारे गेम्स खेले होंगे, कितने सारे, और हर गेम का ना कुछ ना कुछ रूल होता था, कुछ ना कुछ नियम कानून होता था, और साथ ही में हर गेम के पीछे लगते थे कुछ cheat codes. Cheat codes हमें क्या हेल्प करते थे? उस गेम की जो असली पोटेंशियल है, जो असली ताकत है, उसको अनलॉक करने के लिए। तो आज एक गेम के बारे में बात करेंगे और उसके cheat codes के बारे में। So the game is the money game and उसके cheat codes इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आखिरी तक बनेगा ना, बहुत कुछ है सीखने के लिए। So here is your cheat code number one, hashtag play. देखो, जब भी आप कोई गेम खेलते थे ना, या आप याद करने की कोशिश करो, जीटीए, कॉल ऑफ ड्यूटी और भी बहुत सारे ऐसे गेम्स थे जो आप पीसी पे खेलते थे, उनके बारे में बस सोचो, ख्याल करो। जो फोन पे आप गेम खेलते थे उनके बारे में सोचो। हर किसी का ना, जो टीम के साथ आप गेम खेलते थे या फिर अकेले खेलते थे, उसमें ना आपकी एक पर्टिकुलर स्किल होती थी जो आपको बहुत अच्छे तरीके से आती थी, एक पर्टिकुलर स्किल, और उसको खेल कर खेल कर हर बार खेलते हुए, प्रैक्टिस करते हुए, करते करते बार बार प्ले करके आप उसमें एक्सपर्ट बन गए, और उसमें ना फिर गेम आपके लिए आसान बन गया। क्यों? क्योंकि आपने अपनी एक स्किल को पकड़ा और उसमें उसको प्रैक्टिस ज्यादा करके उसमें एक्सपर्ट बन गए, और फिर वो गेम आपके लिए आसान बन गया। वैसे ही पैसा है, पैसा एक गेम है। अब आप अपनी लाइफ में देखो कि कौन से स्किल में आप बहुत ज्यादा अच्छे हो, कौन सा पैशन में आप एक्सपर्ट हो और उसको मोनेटाइज कर सकते हो कि नहीं। एक स्किल को पकड़ो, उसको सीखो, बार बार उसको प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करते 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 उसमें आप एक्सपर्ट बन जाओ। And once you get to become an expert, उसके बाद धीरे से उसको पैसे को मोनेटाइज कर लो। बस जिस एक बार जो मोनेटाइजेशन हो गया, उसके बाद पैसा आने लगा। तो गेम में जैसे आप एक्सपर्ट बन के गेम को जीत लेते थे, रियल लाइफ में आप मनी में एक्सपर्ट बनकर पैसों के बादशाह बन सकते हैं। तो ये है। अब चलते हैं चीट कोड नंबर टू पे। Cheat code number two. So अगर आप ध्यान से देखोगे ना गेम को, तो आपको पता चलेगा जो गेम होते हैं ना वो बाय नेचर बहुत ज्यादा एडिक्टिव होते हैं। उनको बनाया ही ऐसा जाता है कि वो आपके दिमाग पर हावी हो जाए। आप जितना ज्यादा खेलते हो उतना ज्यादा डीप चलते जाते हो, चलते जाते हो, चलते जाते हो, लेकिन आपको इस बात का ठिकाना नहीं होता है कि आपको रुकना कहाँ पे है। आप सुबह गेम खेलना शुरू करते हो, इतना उसमें घुस जाते हो कि दोपहर में, शाम को, रात को जाकर छोड़ते हो। आपको कब रुकना है, कितना कंज्यूम करना है गेम को, आपको पता ही नहीं चलता। सेम चीज पैसे के साथ है। एक बार जब आपको पैसे की भूख, एक बार होता है ना कि शेर के मुंह खून लग जाना, तो स्टार्टिंग में जब आप थोड़ा बहुत पैसा कमा लेते हो ना, तो आपके मुंह खून लग जाता है, तो आपको पता चल जाता है ये गेम बहुत इंटरेस्टिंग है, लेकिन गेम एडिक्टिव भी है, तो आप खेलते जाते हो, खेलते जाते हो, खेलते जाते हो, और गेम आपको अट्रैक्ट करते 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 खुद के अंदर बहुत ज्यादा सिक्योर, उसको आपके ऊपर कब्जा कर लेता है गेम। लेकिन आपको समझने की जरूरत है कि उसे छोड़ना कहाँ है।
इसलिए सबसे पहले इंपॉर्टेंस रखो गेम की, गेम खेलना है, ठीक है, अच्छी बात है गेम खेलना, गेम खेलनी भी चाहिए, चाहे वो पैसे की गेम हो या फिर नॉर्मल कोई भी वीडियो गेम हो। दूसरी, कितना खेलना है, क्यों खेलना है, किस लिए खेलना है, ये भी आपको सीखना है। कितना खेलना है वो आपकी टाइमिंग है, किस लिए खेलना है आपकी जरूरत है, आपको अच्छा लगता है, मन लगता है, बिल्कुल खेलो। क्यों खेलना है, क्योंकि खेलना इंपॉर्टेंट है। पैसे, पैसा के गेम तो बिल्कुल खेलना इंपॉर्टेंट है, लेकिन कितना खेलना है, क्यों खेलना है, ये सारी चीजें जानने की जरूरत है। तो एक बार खुद को डिफाइन करो कि आपको लाइफ में पैसा चाहिए क्यों। पैसा आपको बेसिक नेसेसिटी पूरी करने के लिए चाहिए, आपको पैसा वेल्थ बनाने के लिए चाहिए, या पैसा आपको एक अच्छी जिंदगी जीने के लिए चाहिए, या दूसरों की मदद करने के लिए चाहिए। आपके लिए गेम क्यों इंपॉर्टेंट है ये सोचो, वरना गेम आपको हमेशा खुद के तरफ अट्रैक्ट करता रहेगा और एक दिन आप एडिक्टिव हो जाओगे, आपको पता नहीं चला, पता नहीं चलेगा कि आप कहां से कहां पहुंच गए। So here is your cheat code number three, hashtag deal. देखो, आपको ना एक ट्रांजेक्शन को अगर आप समझो, एक डील कैसे होता है अगर ये आप समझोगे तो आपको पता चलेगा कि एक जो इनपुट आया है अगर उतना ही आउटपुट आ रहा है तो डील प्रॉपर है, अच्छी डील है, वो ट्रांजैक्शन अच्छा है वो, इसलिए वो ट्रांजैक्शन को कर लो। उसी तरह गेम जब आप खेलते हो तो जिस तरीके का आप उसमें दिमाग लगाते हो, मेहनत करते हो, जो आपकी स्किल सेट होती है वो जिस तरीके से प्रॉपरली इनपुट जाता है आपका गेम में, उसी तरीके का आउटपुट भी निकलता है। सोचो अगर गेम को आप अच्छे से खेल ही नहीं गए हो तो आप जीतोगे कैसे? उसके जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसको फॉलो ही नहीं करोगे तो आप जीतोगे कैसे? उसी तरह पैसों के भी जो टर्म्स एंड कंडीशन है, पैसा कमाने के लिए जो आपको मेहनत चाहिए, जो प्रोसेस सिस्टम समझने की जरूरत है, जो काबिलियत चाहिए, अगर वो आप इनपुट दोगे ही नहीं तो वो आउटपुट आएगा भी नहीं, इसलिए वो डील क्रैक हो ही नहीं पाएगा, वो ट्रांजैक्शन फेल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो मैच ही नहीं बैठेगा। इसके लिए आपको समझने की जरूरत है, जितना ज्यादा आपको पैसा चाहिए उतना ज्यादा आपको मेहनत करने की जरूरत है, जितना बड़ा आपको गेम खेलना है उतना बड़ा आपको गेम समझने की जरूरत है। तो गेम समझो उसके बाद खेलो, नहीं तो आप इनपुट कम दे रहे होगे तो आउटपुट भी कम आ रहा होगा, लेकिन आप अगर इनपुट ज्यादा दे रहे हो तो आउटपुट भी ज्यादा आएगा। ये दोनों को मैच करवाने की जरूरत है। सिंपल इक्वेशन है, जितना आउटपुट उतना, सॉरी, जितना इनपुट उतना आउटपुट। चलते हैं अब नेक्स्ट पॉइंट पे। So here is a cheat code number four, hashtag double. देखो, जब आप गेम खेल रहे होते हो ना, और गेम खेलते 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 जब एक गेम में आप एक्सपर्ट बन जाते हो तो आपका मन करता है क्या कि और भी गेम खेलूं और उस गेम में भी एक्सपर्ट बन जाऊं। उसी तरह पैसे का गेम है, जब आपको एक बार पैसा कमाना आ जाता है, आप सीख लेते हो कि पैसा कैसे कमाना है और पैसा कमाना कितना आसान है, जब खुद को समझा लेते हो तो पैसा आपके पास आने भी लगता है। और जब पैसा आता है तो आप ये भी दिमाग लगाते हो कि पैसे का करना क्या है, कहाँ सेव करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है, तो वो वाली चीज। तो जैसा कि मैंने बोला इसका चीट कोड है हैशटैग डबल। देखो एक चीज इसके बारे में आपको समझाता हूं कि आपको ना लोग बोलेंगे, आपको दुनिया बोलेगी कि ऐड करो। मतलब अगर आप सौ रुपए की गेम खेल रहे हो पैसे की, और उसमें फिर आप खुद थोड़ा सा मेहनत करो और फिर सौ रुपए और कमाओ। अब आपका इनकम सौ कमा रहे थे, सौ और कमाओ। करते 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 इनकम हो जाएगा आपका दो सौ। बट इससे आप बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं कर पाओगे। आप बहुत अच्छी गेम नहीं खेल पाओगे। आप गेम में भी देखते होगे, एक ठीक है, एक चीज़ सीखा आपने, फिर दूसरी चीज़ सीखा। बट ये दोनों मिलकर हमेशा कुछ ना बड़ा नहीं बनता है। ओवरऑल एक पर्सपेक्टिव बैठता है। अगर आप दो स्क्वायर को मिला दो तो वो बड़ा स्क्वायर बन जाएगा, लेकिन कभी वो सर्कल नहीं बनेगा। 360 डिग्री वो कंप्लीट नहीं बैठेगा। उसी तरह जब आप पैसा कमाते हो तो उसके बाद आपको इन्वेस्ट करना होता है। और इन्वेस्ट का करने वक्त ऐड मत करो, पैसे को सौ से सौ से मत मिलाओ। सौ कमाकर सौ फिर मिला दिया, दो सौ बन गया। नहीं, सौ को हज़ार कैसे बना सकते हैं उसके बारे में सोचो। एग्जैक्ट डबल करने के बारे में सोचो। ऐड करते रहोगे तो फिर उतना ज़्यादा कुछ नहीं सीखने नहीं मिलेगा, ना ग्रोथ होगी। प्लस मत देखो, मल्टीप्लाई देखो, पैसे को मल्टीप्लाई करो, डबलिंग का गेम खेलो। वैसे ही गेम में भी कोशिश करो कि पूरा एक गेम में जो पूरा स्किल सेट होता है, हर चीज़ को सीखो। जब आप हर चीज़ को सीखते हो तो प्रॉपर एक्सपर्ट बन जाते हो और उस गेम का आपको पूरा नॉलेज हो जाता है, पूरा जो सिस्टम प्रोसेस है आपके, आपको उस चीज़ की क्लैरिटी मिल जाती है। तो वैसा ही पैसे कैसे कमाया जाता है, पैसों के बारे में सीखा कैसे जाता है, फिर पैसा इन्वेस्ट कहाँ किया जाता है और उसको ग्रो कैसे किया जाता है, ये सारी चीजें आप सीख सकते हो। बहुत आसान है। अब चलते हैं जो कि लास्ट हमारा चीट कोड है, बहुत मजा आएगा लास्ट वाले में। Cheat code number five, hashtag learn to earn. देखो, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में भी बोला कि आ, पैसे कमाने के पहले जो चीज आती है वो होती है एक प्रॉपर पर्टिकुलर स्किल। अगर आप स्किल को सीख गए ना तो आप उसको यूज करके ज्यादा से ज्यादा पैसे कमा सकते हो। उसी तरह लर्न टू अर्न का क्या मतलब है यहाँ पे, ये चीट कोड क्यों यूज होता है, देखो मैं बताता हूँ। गेम में आपको एक पीछे आप सेटिंग्स में जाके देखोगे जब गेम खेल रहे होते हो वहाँ पे ना मैनुअल मिलता है, आपको गाइड मिलता है कि गेम ये वाला गेम खेलते कैसे हैं, कौन कौन से उसमें कीबोर्ड्स के लिए पॉइंट हैं जिसको आप क्लिक करोगे तो ये गेम में पॉसिबिलिटीज आएँगी, ये चीज भी होगा वो चीज भी होगा, यहाँ पे आप देखते होगे। उसी तरह लाइफ में भी जब आप Money game खेलते हो तो आपको पता चलेगा कि Money के पीछे ना कुछ चीजें होती हैं जो आपको एग्जैक्ट सीखने की जरूरत है। जैसे कि मैंने बता दिया स्टार्टिंग में स्किल के बारे में, उसी तरह हमारे पेरेंट्स हमको स्कूल भेजते हैं क्योंकि हमें एक अच्छी एजुकेशन मिले और उस एजुकेशन के बेस पे हम लाइफ में कुछ करें। लेकिन जैसे स्कूल कॉलेज खत्म होता है हम सीखना बंद कर देते हैं, एजुकेट होना बंद कर देते हैं और वहीं पे एजुकेशन तो रुक जाती है और बिना एजुकेशन के, बिना प्रॉपर नॉलेज, गाइडेंस, इंफॉर्मेशन के बिना हम लोग कुछ ना कुछ ट्राई करते रहते हैं, कोशिश करते हैं कि इसको कर कर देखें, तो वो गलत है। कोई भी चीज करने के पहले ना एजुकेशन के पीछे भागो, लर्निंग के पीछे भागो, देखो कि आप सीख के क्या इस चीज को कर सकते हो। और जब आप एक बार किसी चीज को सीख के करते हो ना तो वो और अच्छे तरीके से होता है, वो नेचुरल जो उसका काम होता है वो उस तरीके से तब्दील हो जाता है उसमें।
लेकिन बिना सीखे आप करोगे तो वो फेल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके पीछे जो लगना था वो लगा ही नहीं। एक जो फोर्स होता है, जब किसी चीज के पीछे फोर्स लगता है ना तो वो आगे बढ़ता है। जब फोर्स लगेगा ही नहीं तो वो आगे बढ़ेगा कैसे? वैसे ही पैसा कमाने के पीछे जो स्किल है उसको सीखो। जैसे आप गेम में सीखते हो तो पैसा कमाने के पीछे के जो स्किल लगेगा उसको सीखो, कौन से स्किल कौन से पैशन को लगा कर आप पैसा कमा सकते हो। फिर उसी तरह पैसे को इन्वेस्ट करने के पहले देखो कि आप कहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर Stock market में करना चाहते हो तो उसकी पूरी नॉलेज लो, म्यूचुअल फंड्स में करना चाहते हो उसकी नॉलेज लो, रियल स्टेट में करना चाहते हो उसकी नॉलेज लो, और भी जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ इन्वेस्टमेंट्स हैं उसके बारे में सीखो, फिर इन्वेस्ट करो। बिना सीखा बिना सीखे करोगे तो लॉस तो लगेगा ही, साथ में अगर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर दिया तो फिर लॉन्ग रन में आप हार भी जाओगे और टाइम भी आपका वेस्ट होगा, एनर्जी भी और पैसा भी। तो चारों की चारों चीजों को एक जगह लगाओ, थोड़ी सी बुद्धि लगाकर थोड़ा सा चीज सीख कर पर्टिकुलर सही जगह पे इन्वेस्ट करो, वो आपको बहुत ग्रोथ दे, ग्रोथ देगा। तो आई होप ये आपके लाइफ में बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट करे ये वीडियो। थैंक यू इस वीडियो को देखने के लिए एंड ध्यान रखना अपना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।